सभी को मेरा सादर प्रणाम। बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आज फिर खास पेशकश में और आप देख रहे हैं मेरे साथ Om proptech प्राइवेट लिमिटेड का यूट्यूब चैनल। तो हर दिन मैं आपके सामने रूबरू होती हूँ अपने Om proptech के चैनल के माध्यम से और कोशिश करती हूँ कि सारी जानकारी और सटीक जानकारी आपको समय पर पहुँचा दी जाए। तो आज भी बहुत अच्छी अपडेट लेकर मैं हाजिर हूँ साथियों। लगातार मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी हों या YEIDA क्षेत्र के सीईओ लगे हुए हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को YEIDA क्षेत्र में लाना कैसे संभव हो सकता है। आज हम बात करेंगे इलेक्ट्रिक सिटी की, जो पूरी इलेक्ट्रिक सिटी बन रही है यमुना प्राधिकरण क्षेत्र में और वो भी 200 एकड़ में। उसी को लेकर बेहद अच्छी खबर। सबसे अच्छी चीज इसमें ये होगी कि किसानों से जमीन लेने की इसमें कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ऑलरेडी वो जो जमीन है वो सरकार की है, तो कोई ज़्यादा समय नहीं लगेगा इस सिटी को बसाने में। जल्दी से जल्दी यहाँ पर जो चीज़ें हैं वो विकसित होती हुई हमें नजर आएंगी। उसी से जुड़ी बेहद अच्छी खबर लेकर मैं हाजिर हूँ आपके सामने। नोएडा एयरपोर्ट के पास उदय होगी इलेक्ट्रिक सिटी और वो भी 200 एकड़ में विकसित होगा भविष्य का हब। हर छोटी से बड़ी चीज को ध्यान में रखकर YEIDA क्षेत्र में हम YEIDA जो है प्राधिकरण जो है वो लगा हुआ है कि कैसे एक अलग पहचान, कैसे एक अलग रूप यमुना प्राधिकरण को दिया जाए और लगातार सफल भी हो रहा है। भले ही सिटी को बसने में समय लग रहा है, भले ही जो पहले टाइम निकल चुका है, लेकिन अब जो चीजें आ रही हैं ग्राउंड पे, या हम कह दें कि हमें जो देखने को मिल रहा है वो बहुत ज़्यादा चीज़ें हमें बदलती हुई नज़र आ रही हैं। बाकी हम हर दिन वीडियो में बोलते ही हैं, भविष्य का शहर है ये, और इसमें कहने में कोई संदेह ही नहीं है कि ये जो शहर है भविष्य का वो कितना उज्जवल होगा और जो लोग यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहे हैं इन फ्यूचर देखते हुए उनका फ्यूचर कितना अच्छा होने वाला है और सफल होने वाला है। तो इलेक्ट्रिक सिटी से जुड़ी ही बहुत बड़ी अपडेट। सबसे पहले बात करेंगे हम कि इलेक्ट्रिक सिटी का क्या परिचय है, तो उस पर देखते हैं एक बार। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी की एक महत्वपूर्ण दृष्टि नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के क्षेत्र पर है। जी बिल्कुल है, माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के बड़े-बड़े प्रोजेक्ट हैं यहाँ पर और सारे ड्रीम प्रोजेक्ट को वो पूरा कर भी रहे हैं। उनका सपना है कि इस क्षेत्र में हर संभव सुविधा उपलब्ध हो। इस उद्देश्य को पूरा करने के लिए नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के पास 200 एकड़ की जमीन पर इलेक्ट्रिक सिटी बसाने की योजना बनाई गई है। हर संभव सुविधा वो कोशिश कर रहे हैं कि कैसे सारी सुविधाओं को यहाँ पर दिया जाए। स्थान और भूमि कहाँ होगी वो भी एक बार नजर डालते हैं। इस इलेक्ट्रिक सिटी का निर्माण यमुना सिटी के सेक्टर 10 में होगा। इस परियोजना की एक विशेषता यह है कि इसके लिए किसी भी किसान से जमीन नहीं ली जाएगी, क्योंकि इस परियोजना में उपयोग होने वाली सारी जमीन पहले से ही सरकार की है। तो इसमें यह भी नहीं है कि किसानों को किसानों की अनुमति लेनी पड़ेगी, किसानों को मुआवजा देना पड़ेगा, उसके बाद यहाँ पर कार्य निर्माण शुरू होगा। यहाँ पर ऑलरेडी ही जो जमीन है वो सरकार के लिए अलॉट है। सेक्टर 10 में बनने जा रही है इलेक्ट्रिक सिटी जो हम बात कर रहे हैं। वहीं निवेश और रोजगार पे भी हम एक बार देखते हैं कि क्या है अपडेट। इलेक्ट्रिक सिटी में करीब पंद्रह हजार करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा। इससे सीधे तौर पर कम से कम दस हजार लोगों को रोजगार मिलने की भी संभावना है। इस परियोजना में सैमसंग होगा, एलजी, वीवो और ओप्पो जैसी प्रमुख प्रमुख कंपनियां अपनी इकाइयां स्थापित निवेश करेंगी। यमुना विकास प्राधिकरण ने इस इलेक्ट्रिक सिटी की स्थापना के लिए अपनी तैयारी शुरू कर दी है। केवल मोटो यही नहीं है यमुना प्राधिकरण की परियोजनाओं को ला दिया जाए, साथ ही साथ वो ये चीज लेके चल रही है कि अगर हम इसमें इतना निवेश कर रहे हैं, यहाँ पे हम ये परियोजना ला रहे हैं, तो इसका भविष्य में क्या असर पड़ रहा है, लोगों को रोजगार के अवसर कितने मिल पा रहे हैं। तो आप इस इस चीज से एक बार अंदाजा लगा सकते हैं कि एलजी हुआ, वीवो हुआ, वो अपनी सारी चीजें यहाँ पर जब शुरू कर पाएंगे तो किस तरीके की चीजें यहाँ पर हमें बदलती हुई और देखती हुई नजर आएंगी। लगा हुआ है इस तैयारी में पूरी तरीके से अब यमुना प्राधिकरण। वही योजना और विकास की दिशा पर भी नजर डालते हैं कि इलेक्ट्रिक सिटी की योजना और विकास उत्तर प्रदेश सरकार और यमुना विकास प्राधिकरण के संयुक्त प्रयासों से आकार ले रही है। इस परियोजना से न केवल नोएडा और आसपास के क्षेत्र का विकास होगा, बल्कि यह विकास नई प्रौद्योगिक और स्थायी ऊर्जा समाधानों की दिशा में भी एक कदम होगा। इस परियोजना के माध्यम से नोएडा को भारत में इलेक्ट्रिक्स और ऊर्जा समाधानों का एक प्रमुख केंद्र बनाने की उम्मीद है। जो भी चीज यहाँ पर लाई जा रही है बड़े लेवल पर लेके आई जा रही है और कहीं ना कहीं इस उद्देश्य से ली जा रही है कि जो यहाँ की पहचान है वो एक अलग तरीके से पहचान बन पाए। चीज़ें जितनी यहाँ पर कहने में आसान लगती हैं या हम वीडियोस में बताते हैं कि ये आने वाला है, ये परियोजना आ रही है, उतना ही डिफ़िकल्टी डिफ़िकल्ट होता है कि चीज़ों को धरातल पर लाना। लेकिन यमुना प्राधिकरण ने उसे भी आसान बनाकर लगातार धरातल पर हमें देखने को चीज़ें मिल रही हैं। वो समय बिल्कुल भी दूर नहीं है अब जो हम ये कहें कि यहाँ पर इतना समय लगेगा चीज़ों को आने में। अब चीज़ें साथ की साथ आ रही हैं और आप खुद भी जाकर देखेंगे तो आपको यमुना प्राधिकरण अब एक अलग तरीके का आकार लेता हुआ नजर आ रहा होगा। बाकी मैं तो हर दिन मिलती रहूंगी, बताती रहूंगी कि क्या अपडेट है, किस तरीके की परियोजना आने जा रही है और किस तरीके का काम यहाँ पर चल रहा है।
लेकिन अगर आप अब समय बेकार करेंगे तो चीज़ें आपके हाथों से निकलती हुई भविष्य में नजर आएंगी। तो जो लोगों के सपने हैं बाद में वो सपने बनकर ना रहें, इसीलिए हम आपको बोलते हैं कि अगर बजट है, इन्वेस्ट करना है तो यमुना प्राधिकरण के क्षेत्र में कहीं भी आप इन्वेस्ट करें, लेकिन इन्वेस्ट जरूर करें। बाकी लेती हूँ फिर आपसे अनुमति और फिर मिलूंगी कुछ नई अपडेट के साथ, नई खबर के साथ, और बताऊंगी आपको कि क्या अब यमुना प्राधिकरण की अपडेट है। जब तक के लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं नीचे दिए गए नंबर पर। स्क्रीन पर हमेशा नंबर मेंशन रहते हैं nine eight double zero five double zero seven double zero eight five one zero eight zero one eight zero one. अब लेती हूँ आपसे आज्ञा, फिर मिलती हूँ कुछ खास पेशकश के साथ, और आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। जय हिंद।